नमस्कार, आज ना आ वर्चुल ग्लास ट्रेनिंग प्रोग्राम मा आपनो हर्दिक स्वागत छे ITI मां चालता मसिनिस्ट टेड अंतरगत लेथ मसिन उपर वपराता कटिंग टुल्स अने तेना उप्योग विशे जानीशु दागी नावने तयार करवा माटे लेथ मसिन उपर जुदा जुदा आकार ना दागी नाव बनाविये तयारे कामने अनोरू अलग अलग प्रकारना कटिंग टुल्स अपर विशे तेमच दागी ना आकार मुझो पनुदा जुदा जुदा कटिंग टुल्स जरुरी जुरुदी आवे समय काम करवा माटे दागीना नी चरुर्यात मुझबनू टूल अथ्वा तो दागीना नी बनावट मुझबनू टूल पसंदगी मा लई उप्योग मा लेवा मावे जे आवा समयी लेथ मसीन पर काम करवा माटे वपड़ाता जुद्या जुद्या कटिंग टूल्स वी से जानी से लेथ मसीन पर काम करती वक्ते जुद्या जुद्या प्रकार ना टूल्स से जेमा लेथ उपर ना जिदाजिदा ओपरेशनों मुझब एनो आकार अने प्रकार पन बदलातो होई छे तोवे जोईशु कि लेथ उपर विवीद प्रकार ना कटिंग ओपरेशनों करवा माटे अनेक प्रकार ना कटिंग टूल्स नो उप्योग करवा मा आवे छे जिमने लेथ कटिंग टुल्स कहवाँ आवे जे लेथ उपर सामानिया पणे सिंगल पॉइंड कटिंग टुल्स नो उप्योग थाई जे कि लेथ मसीन उपर जारे काम करता हुय त्यARे दागी नाने गोड फिरोवाँ आवे जे अने कटिंग एक्षन दर्म्यान फक्त एक ज पॉइंट वाड़ू सिंगल पॉइंट कटिंग टूल्स नो ज उप्योग थाई शकेजे हाँ गणी वक्ते होल पाड़वानों होई केंद्रनी अंदर ज्यारे पॉण ओपरेशन करवानों होई त्यारे अमुप प्रकारना ओपरेशन माटेज एक करता वधरे पॉइंट वड़ा कटिंग टूल्स वापरवामा आवेजे जमनी कटिंग धार येलेके एज ने जरूर प्रमाणे कोणों मा तेमाज क्लियरांस आपीने ग्रांडिंग करवामा आवेजे मुख्यत वे जोईए तो लेथ मसीन उपर त्रण के चार प्रकारना जुदा जुदा आकारों माँ कटिंग टूल्स उपलब्द चे जिमा आकरूती माँ बतावे मुझबनू सॉलीड प्रकारना कटिंग टूल्स नो उप्योग करवामा आजे आ एक बीट टाइपनू कटिंग टूल्स जेने हाइस्पीश टील माँ थी बनावामा आवेजे आ टूल चोरस आकारनो एक लंबाईवाडों टुकडों लेवामा आवेजे जेने योग्य रिते हार्डनिंग टेंपरिंग करी तयार करेलो है जे आवा कटिंग टूल्स ने काम प्रमाने योग्य आकार आपी अने उप्योग करी शकाई जे धरोके कोईपन काम करवू होई धरोके वी टूल बनावू होई तो पन बनावी शकाई साइड टूल बनावू होई तो पन बनावी शकाई अथवा तो कोईपण आकार ना थेडिंग माटे अतवा तो फर्म टूलनी रचना करवी हो smile तो पन आवा सौलीड प्रकार ना टूलनो उपयोग करवाँ हो结 ते चौरस अतवा तो लम्ब चौरस आकार मां ुपलब्द होई चे आ लंब चोरस ना काराणे आगड़ना भागे आपेला चोरस भाग मा योग्या आकार के शेप मुझब ग्राइंडिंग करी तमे आ कटिंग टूल ने उप्योग मा लई शको जो आ संपूर्ण टूल एकज धातू माथी बनावामा आवेल छे एकज धातू माथी बनावेलू होए जिती करीने तेने सॉलीड टूल पण कहवामा आवे छे एकज धातू छे ए हाइस्पीड सीलनी धातू माथी बनावेलू छे जिती करीने चोरस एक लांबो टुकडा जेऊ आ आना उप्योग मा लेता आपेला योग्य आकारेने ग्रांडिंग करी चोक्कस पोजीशन मुझब टूल पोस्ट मा अथवा तो टूल होल्डर मा फीट करी उप्योग मा लईशक आई जे बिजा प्रकार मा जोईए तो बीट टाइप ना बीट प्रकार ना टूल तो आजे बीट प्रकार ना चे एपण एक अविज रिते तयार करेली चोरस टुकडाओना स्वरूपमा वापरवा माटे काम मा लागे जे ते पण हाई स्पीड स्टील मा थी बनावा मा आवेजे तेमा कोबाल्ट मेडवी ने बनावेलू होईचे जेथी करीने थोड़िक शम्ता नी वधारे होईचे ते आख्याखी बीट नई परंतु टुकडावना श्वरूप मा वापरवा मा आवेचे त्याने टुकडाव मा वापरवा मा आवेचे अने त्याने पकडवा माटे एक टूल होल्डर आपेलोएचे आ टूल होल्डर नो उप्योग करवा मा आवेचे जेती करीने टूलने आकारे ग्राइंडिंग करी त्यार पची आकृती मां बतावे प्रमाणे टूल होल्डर मां टूल बीट ने फीट करी औने उप्योग मां लेज शकाई चे ये दर्मियान आगड़ना जे सेप चे ये सेप येना काम अथवतो काम ने अनुरूप आगड़ना टूल नो भाग गस ग्राइंडिंग करी औने लगावे लहोए कणि वक्ते वी टूल बनावी शकाई साइडी टूल बनावी शकाई आवा उप्योग मां थ्रेडिंग टूल बनावी शकाई पार्टिंग करवा मांटे पार्टिंग टूल पन बनावी शकाई ये ले बीट प्रकार नुजे टूल ये नाना टुकड़ावना स्वरुकमा पण उप्योगमा लई शकाई छे टिपडपकार ना टूल त्याने कार्बन स्टिल नी बनावेली एक शेंक ना छेडा उपर टंग्स्टन कार्बाइड अथवातो कोबाल स्टिल ना टिप ने ब्रेजिंग करी तयार करवा माले आकृती मां बतावै प्रह्माने जे लांबो सेंक नो भाग जे छे ऐ कार्बन स्टिल नो टुकड़ होय ये योग्या आकार ये तयार करी त्यार पंची आगण ना बागे जे नानी टीप बतावी छे ए टिप टंग्स्टन कार्बाइड अथवातो कोबाल स्टिल नो टुकड़ो ग चन्रली कामदरीम्यान आगेड आपेली जे नानी टीप छे ए टीप नाज उप्योग थी तमें काम करवानु जे शेंक खाली होल्डर माँ पकड़ावी अने शपोर्ट करवा माटे उप्योगी छे तो आवा आकार अने शेव मुझबना जुद्या जुद्या प्रकार ना टू पन उपलब देवाएचे चेने तैयार करेला होएचे अने त्यार पची कामने अनुरूप अनु सिलेक्षन करी अने वप्रास मा लई शकाएचे एंसर्टे टुल ऊजना आ मडण जमाना मा जुईए तो मशीनों पन हाइटेक थाहिया छे तेमास साथे साथे काम करवा माटे क्टिंक टूल्च पन एटलाज हाइटेक थाहिया चे तो एवा समय इंसर्टेट टूल नो उप्योग करवा मावे तो के कामने अनुरूप होल्डर मां बतावया प्रमाणे आगर ना बागे कार्बाइड नी जे टीप लागेली छे ए टीप जुदा जुदा आकारे और जुदा जुदा प्रकार मां उपलब छे छे टूल होल्डर आकार प्रमाणे टीप ने बना विली वह जै अन्न योग्य रिते ग्रांडिंग करी तैयार करेली बज्यार मां उपलब छे शर्वाडे ए मोंगी पड़े जै पन आजना आ युगिनी अंदर सोथी वधारे प्रोडोक्शन मेडव वो होय अन्ने लांबा समय सुदी कारियर इवा कामो करावा माँटे अथवा तो एकज कटिंग टूलने उप्योग करी लामब समय सुधि वधूमा वदु धागीनाओ तयार जहरे करना होई त्यारे आप्रकार ना कटिंग टूलने उप्योग करवामा आवेचे जे मा टूल होल्डर नी आगड़ना भागे एक नानी कार्बाइट टीप नी अथवा तो जरूरी मटियल माथी तयार करेली टीप होई चे ए टीप ने इंसर्ट केवा मावे चे ए इंसर्ट लगावी अने टूल ना उप्योग मा लेई शकाए चे टूल होल्डर ने एना आकार अने प्रकारमुजब कारबन स्टील माथी हाडणिंग टेंपरिंग करी तैयार करेलू होई औने आगड़ना भागे एनने पकड़ावा माटे फिट करवा माटे खांचा बनावेला होई आ खांचाना उपरना बागे नट बोल थी एने योग्य क्लैम्स वारा टाइट करवानी आखी तयार करेली मिकेनिजम अथवा तो आखु तयार करेलू आउट टूल होल्डर बजार मा उपलब्द होई छे आ प्रकार ना टूल बजार मा थी तयार मड़े चे तयाने जुदा जुदा आकार औने प्रकार मजब उपलब्दी होई छे के कामने अनुरूप तमे अलगलग प्रकार ना आकार मुझेब ना टूल ने वापरी शको तारो के VTool नी जरूरियाद होय तो VTool प्रमाणे ना पन टूल होलर अने एनी इंसर्ट तयार मड़ती होईचे SideTool होय तो SideTool प्रमाणे ना पन एना टूल नी इंसर्ट ते यार होईचे तेमाज ठ्रेडिंग करती वक्ते, इंटर्नल ओपरेशनों करती वक्ते अंदर होल नी अंदर बोरिंग करवानू होय, रिसेसिंग करवानू होय, गुरुवींग करवानू होय, थ्रेडिंग करवानू होय आवा अलग प्रकार ना ओपरेशनों करवा माटे अलग अलग आकार ना टूल होल्डर तेमाज टूल बीट पण यानी इंसर्ट पण मड़ी रहे छे अवे लेथ टूल्स नो वर्गी करण चनरली लेथ मसीन उपर लगावेलो दागीनों छे एने गोड फेरोवा माँ आवेजे आ फर्ता दागीनाने कापवा माटे एने दिशा उपर थी नकी करवा माँ आवेजे चन्रली लेथ मसीन मां जोई ये तो एक छेडा पर एना हेड स्टोक आपेलो होई छे मसीन नो हेड स्टोक अने स्पिंडल आपेलो होई छे अने बीजा छेडा पर एननो टेल स्टोक आपेलो होई छे चन्रली बन्नेव छेडा ने लंब मा दागिनाने लगावी उपयोग पन करी शकाई छे आनी जे लंबाई जाचे ए लंबाई ने वच्चे दागिनों पकडावी त्यार पची टूल नों उपयोग करवा माँग आ टूल आकुरूती मां बताव्या प्रमाणे दागीनाने बन्नेव बाजूती मशीनिंग करी शकाईजे ए मशीनिंग करवानी दिशाना आधारे एने बे प्रकारे उड़ोखवा माँआजे तैने फीडनी दिशाना आधारे लेप्ट औने राइट हेंड टूल्स तरीके उडोखवा माँआजे एने तमे आस तरप थी आगणनी तरप जयरे कापता कापता जसो त्यारे ए आगणनो छेडो काप से एले हेड स्टोक तरब जहरे पन टूल एक्सन मा होई औने हेड स्टोक नी दिशामा चालतू होई त्यारे एक काप्त काप्ता चालता नी दिशाने राइट हैंड टूल कहवा मारे एवी जिरीते हेड स्टोक तरब थी तेल स्टोक तरब टूल जहरे एक्सन मा होई कार्य मा होई औने काप्तू काप्तू तेल स्टोक नी दिशा तरब जहरे प्रयान करे शे अथवा तो चाले शे औने दागीनाने कापे जे आवा समये तू एवा प्रकारना टूल ने लेफ्ट दागी नो तयार करता हुए, त्यारे दागी नामाँ वधारनू मटरियल जेँ चे, एने जड़ख्ति दूर करवा, अथवा तो योग्य माप साई सुधी माँ लई प्रमाण प्रमाण प्राइपसर चिभल योग्य प्रमाण प्रमाने ग्रायंड करी प्रमाण उस Kelvin अमें नाझा difारीर JESS District अने Ruffing और Finishing tool बनावी शकाई जे Ruffing tool ये वधारानी धातू जड़प्ती दूर करवा माटेवा पराई छे चारे Finishing tool ओची धातू ने दूर करी दागीनाने चोक्कस माप साईज मा तथा Finishing मेडवा माटेवा पराई छे आकुरूती माँ बताव्या प्रम्याने टूल ना एंगलो जेछे एनी अंदर जुद्या जुद्या आकारे मशीनिंग करी शकाईजे थारो के वधारानू मट्रियल दूर करवू होई चड़त्छी एनने दूर करवू होई के मूटा कट्रना स्वरुप मा एनने उप्योग करवो होई त्यारे रफ टूल नो उप्योग करवा मा आवे जे थोडू मट्रियल दूर होई दागिनाने वधारे स्पीड थी चलावी अने एना पर फिनीशिंग पन मेडवानू होई त्यारे फिनीशिंग टूल नो उप्योग करवा मा आवे जे आ प्रमाने टूल ने अलगरीते ग्राइंडिंग करी तयार करी अने वापरवामा आर्ग छे फिनीशिंग टूल आ फिनीशिंग टूल ओछी धातूने दूर करी चोककस माप साइज माँ तथा फिनीशिंग मेडवामाटे वप्राइज चनरली टूल ने बतावियो छे आकुरुती माँ बतावेला टूल ने आगड़नो जे पॉइंट छे ए पॉइंट त्यमाज एना आपेला एंगल हो जे मां रेक एंगल अने क्लियरेंस एंगल ए वधारे वोची एंगल आपी अने ग्राइंडिंग करी तयार करवामाँ छे धरो के रफ काम करता होई तयारे रफ काम दर्म्यान मजीन पर मोटो कट लेवा माँँजी आ मोटो कट लइये तयारे मशीन नियेंदर काम करता लोड़ पन वधारे आवेजी जेती करी ने जोब अथवातो दागी नो अने टूल उपर वधारेक गर्शन प्यादात हाईजे कपायली एनी जे चीप्स से ए मोटा टुकडाना स्वारूक मा कपाती होईजे तो एनने सपोर्ट करवा माटे एना जी एंगलों छे सवथी ओचा मा ओचा राखी और ग्राइंड करवा माँआजे चनरली 4-6 डिगरी जेतला एंगलों उप्योग करवा माँआजे और त्यार पची टूल ने ग्राइंडिंग करवा माँआजे इवी जी दिते जहरे दागी ना रफ करी लिधा पची येना उपर फिनिश कट लेवा नी होई तो फिनिशिंग दर्म्यान दागी ना चोकसाई मुझब टूल ने फरिथी ग्राइंड करी ना उप्योग करवा माँआजे इल्ए प्रोडक्शन लाइन माता में जूओ तो मसीन पर एक सामटा गणावधा दागीना बनाउता होई तो एक मसीन उपर रफिंग काम करता होई इवोज दागीनों बीजा मसीन उपर फिनिशिंग काम करता होई तो आप बन्नेवन वी पर लागेला जे कटिंग टूल से जहां रफ काम करता है, त्यां रफिंग मुझब नू तयार करे लोग टूल वापर से, जहरे फिनिश दागीना बनावता है, त्यारे फिनिशिंग प्रमाने, इल्ले के सौथी वधारे जरूरियात मुझब ने एंगल वापी, योग्य टॉप रेक, साइड रेक, फ्रंट रेक अने बेक रेक एंगल वापी, टूल ने तयार करी, योग्य पोजीशन मा सेट करी, दागीना उपर मसीनिंग करवा माया जे, आ मसीनिंग दर्म्यान दागीनो चोककस माप साइज माप साइज माप साइज अने टूल नी शमता मुझब, अथवा तो टूल ना ग्रांडिंग उपर ती तमें दागीना उपर सारा मा सारू फिनिशिंग पन मेडवी शको जो, चे मां कामने अनुरूप आकार मुझब जुदा जुदा ओपरेशनों करवा माटे अलग अलग प्रकारना कटिंग टूल्स वपराय जे, चे मां ती जनरल काम माटे वपरातू एक वी टूल आकुरती मां बतावे मुझब वी टूल नो उप्योग प्लेन टर्निंग करवा माटे अथवा तो शक्य होए तो जरूरियात पड़े तो गुरूविंग करवा माटे नो उप्योग थाईचे वी टूल ना उप्योग थी दागिनानी बन्य दिशा मां टर्निंग करी शकाईचे तता बन्य दिशा तरब खसेडी टावेल करी अने वी गुरूप पन पाड़ी शकाईचे आवाज आटा जे पाड़वा माँ आवे तो ए आटा पाड़वा माटे पन वी आकार ना कटिंग टूल्स नो उप्योग करवा माँ थारे हेवी लोड वाड़ू काम करवानू होई वधारे चड़थी मटियल दूर करवानू होई फक्त एकज पोजीशन मा अथवा तो के टर्निंग एक्षन माज जे रे काम करवानू होई त्यारे आवा वी टूल्स नो उप्योग करवा माँ आज चती करीने ओच्छा लोड थी सरडता थी सारा फिनीशिंग साथे दागीनानू प्लेन टर्निंग अत्वतो वी आकारना गुरू करी शकाईज गणी वकते स्टेप टर्निंग करवानू होई त्यारे पन वधारानू मट्रियल ने दूर करवा माँटे चोकस माफ साइज करता थोड़ी थोड़ू वधारे मट्रियल रवा दे औने रफ टर्निंग पन करीले वामा उप्योग करवा माँ आज साइड एन फेस टूल आ साइड एन फेस टूल ना उप्योग थी दागीनानी बेव पोजीशन मा एले के धरीने शमांतर तेमाज धरीने लंब एले दागीनाना डायामीटर नी फेस ने तेमाज डायामीटर ने बनने उने काम करीशकवा माटे शमता धरावे चे तो के टूल लगावया पची योग्य पोजीशन सेट करी एना थी दागीनानी लंबाय माँ पन घटाडो करी शकाई चे औने डायामीटर माँ पन घटाडो करी शकाई चे दागीनानी लंबाई मां गटाडों करवाने फेसिंग ओपडरेशन के वामा आवेज, अने दागीनाना उपरना डायमीटर ने उछो करवामा आवे, तेने टर्नींग के वामा आवेज, चेती करी टूलने side and face टूल तरिके उडखवामा आवेज, आ दरेक प्रकारना टूल समता मुझेीं बापरवाम आए हुँजी, खे धीकरी ने दागीनाने सरडताथी बनावी शकाई, वी टूल ना उपव्योग्ति ते मझे साइड टूल ना उपव्योग्ति, फक्त प्लेन टर्निंग करी शकाई अथुद रप्मटियल दूर करी शकाई, एविज दिते side and face tool ना उप्योगती तमें जारे पन काम करता होई त्यारे दागीनानों facing पन करी शकाई जे अने एज लगावेला tool नी position मुझे अना थी turning पन करी शकाई जे यल्ली दागीनाने लंबवद पन कापी शकाई जे अने अक्षने समांतर पन कापी शकाई जे Round nose tool जनरली दरेक प्रकार ना जे tool छे ए टूल नी अंदर आगड़ना आकुरुती मां बतावे प्रमणे आगड़नों जे point छे यहने round करवा माँज आ round करवा थी tool नो जे एकदम तीक्स्ण अने पातड़ो point हसे यहने grind करी अने आकुरुती मां बतावे मुझे बनावा माज आओ round करेलो tool नो जे point से ए tool साथे गर्षन मां आवसे त्यारे गर्मी उत्पन थती हसे तो सहन करवानी एमां ख्षमतार हसे जो एकदम तीक्स्णा point हसे तो ए तीक्स्णा point टूल ना संपर्क मां थोड़ो जावसे एक्षन मां जारे हसे त्यारे उप्योग दर्म्यान गर्मी ना कारणे ए cutting point जडब थी खराब थाई जवानो बई रहे जे इटले वारे गड़िये वारे गड़िये तमारे टूल ने छोड़ावी अथवतो ग्राइंडिंग करवानी जरूरी याद पड़े जे आवा समय टूल नो point राउंड बनावे लोहवाई थोड़ो गणों तो लांबो समय सुधी टूल कारियर अत्रही शक्ये साथे साथे जो बने टूल वच्चे गर्षण दर्म्यान उत्पन थती गर्मी ने दूर करवा तमे कटिंग फ्लुईड तरीके कुलंट नो उप्योग करसो तो सरर ताथी सारीरी ते मट्रियल तेनी चीप्स दूर करी शकाईचे अने बने वच्चे उत्पन थती गर्मी ने दूर करी शकाईचे जती करी ने दागीनाना मट्रियल मा पन कोई चेंजी सावता नती अने टूल मा पन कोई चेंजी सावता नती एटले लांबो समय सुधी एनी कार्यक्षमता जडवाई रहे जे वदारे मटियल जड़ती दूर करवा माटे आप प्रकारना टुल नो उप्योग करवा मा आवेच पार्टिंग टुल टर्निंग दर्म्यान करेला कोईपण प्रकारना दागीना अत्वा तो लेथ मसीन उपर उप्योग माँता कोईपण प्रकारना दागीना ने पार्टिंग करवा, पार्ट करवा है लेके भाग पाडवा, भाग पडवा माटे अकुर्ती माँ बताव्या मुझबना बे प्रकारे ग्रांडिंग करेला टुल नो उप्योग करवा माँ आवे छे, एक लेफ साइड ग्रांडिंग करेलो छे, एक राइट साइड कुंआ वकते ड्रील करें पachi लाबो सड़ियो लाबो राउंड बार होय अवा लाउंबा रॉंड बार निंदर ड्रील लौल करें पachi नानू बूश बनावी तो तियां लगावे लोज दागी Nao राखी अने डृलिंह करें पachi आटूलनों उप्योग करी अथ sucveень पार्टिंग टुल ने योग्य रिते सेट करी धिरे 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 कटिंग एक्षन माल लावी औने दागी ना उपर तयार करेला होल माथी एक नानो भूष पन तयार करी शकाएजी जय थी रिशेश आ टुल ना उप्योग्थी पार्टिंग करवा माटे उपलब्द चे तिना उप्योग्थी दागी नामा टुकडा करवा कि रिशेशिंग करवा माटे उप्योगमा लेवामा आवेची अवे रिशेशING टुल तो कि कामने अनूरुक दागी नामा ज्यारे पन चरुपण जरुर्यात मुझजब्णा ओपरेशनों करवामां अथ्वा तो काम धर् बच्चे थी अठकावा माँटे जे स्लोट के खांचो करी अने जग्या अपवामावे चे एने रिशेस के वामावे चे गणी वक्ते दागीनानी शाप्ट होई तो ए दागीनों जे शाप्ट से ए शाप्ट ने छेडा पर बेरिंग लगावा माटे ग्रैंडिंग करवानु हो तो थ्रेडिंग करेला भाग ने अथव तो थ्रेडिंग टूल ने तिया छुटवा माटे जे खांचो पाडवा मावे चे एने रिशेस के वामावे चे ए रिशेस के वामावे चे ए रिशेसिंग करेला भाग मा टूल तिया तमारवाव से तिया ति तमारवरे रिटन लई अने फरीती कोटलाई शकाई जे अत्वा तो जिया खुणो पड़तो होई ए खुणा पड़वानी पोजिशन मा के जरुरियाद मुझबनो उप्योग करवानो भाग होई एनने अलग थी दर्सावा माटे रिसेस करवा माँ आवे चे आवा तुल ना उप्योग थी दागीना टुकडा करवा के रिसेसिंग करवा माटे उप्योग मा लेवा माँ आवे चे जनरली रिसेसिंग थेडिंग दर्म्यान एनना लंबाय मा पाड़ेला आटा चे त्यां थी टूल ने चुटवा माटे अथ्वतो ग्रांडिंग करता होई त्यारे ग्रांडिंग पर जैनु ग् पन होई शके जहें जहरे आटा पाडवाना होई त्यारे एक स्लोट आकार नो अथवा तो गुरू आकार नो एक खाचो बनावामाँ जहने रिशेशिंग.. कि वक्त ग्राइंडिंग करवानु होई तो ग्राइंडिंग वील ने छुटवा माटे अंदर ना भागे अर्ध गोडाकार सपाटी आवे ए प्रवमाने राउंड आपेलो होई चेथी करीने रिशेशिंग तमे करो तो ए रिशेशिंग दर्म्यान टूल नी अंदर नी जे पो ग्रूविंग टूल दागी नावमा गणी वक्ते उंडा खाचा बनावामा आवे चे आ खाचा ने पोडो न होई परंतु उंडो वधारे होई तो एवा जेब करेला खाचा चे एने ग्रूव के वामा आवे चे ग्रूव करवा माटे आकरूती मा बतावे मुजबना ग्रूल नो उपयोग करवा मा आवे चे कणी वक्ते दागी नावनी साप्ट छे तारो के हेड स्टॉक नी अंदर अथवा तो कोई पन मसीन नी अंदर मोटर ने फिट करिये तो के मोटर ना बे चेडा पर निकरती जे साप्ट चे ए साप्ट ने दूर हटी ना जाए अथव अथवा तो हेड स्टॉक नी अंदर लगावेली साप्ट चे ए साप्ट ने योग्य जग्या ए फिक्स करी राक्वा माँडे एमा सरकली फिट करवा माँए अथवा तो कोई वस्तुने बे पेकिंग द्वारा पन एव गोड़ा वड़ा पेकिंग होए ना थी फिट करवा मा आवा समय एक खांचा नो उप्योग करवा माँए तो दागी ना उपर उंडाई मा तेमज वधारे पोडा ना होए अने वधारे उंडा होए एवा खांचा करवा ना होए कि एवा गुरू करवा ना होए तो आवा गुरूविंग टुल नो उप्योग थाई छे તેડ કટિંંગ તોકે લેથ મશીનુ ઉપર સાઉથી અરુંં અને સાઉથી સારામાં સારુ जो सिखवानू के करवानू होए तो ए थ्रेड कटिंग चे तो ए थ्रेड कटिंग करवा माटे जुधा जुधा प्रकार ना थ्रेड आवे चे ए थ्रेड मुझब ना अलग-अलग आकार मा तेमाज पद्धती मुझब अलग-अलग आउंशुमा टूल ने grinding करी अने थ्रेड आ थ्रेड एक छेडा परती पाड़ी शकाई चे तो जियां छेडा परती शरुवाद थाई त्यां थी एने जियां कापवान होई चे त्यां सुधी ना आटा पाड़वा माटे एना योगिया एंगल आपेलो होई बचार मा उपलब्ज नट ने बोल्ट तमें जुओ तो बे प्रकारे माड़े चे एमा जनरली फास्टनिंग एले कोई पन वस्तुने फीट करवा माटे वपराता वी आकार नाज आटा पाड़ेला नट बोल्ट नो उप्योग करवा माँ है ए जनरल फास्टनिंग तरीके उड पद्धतियों मुझे अप जो ये तो वी थ्रेड करेला होई एमा बॡ मन अपन बोल्ट i अब्रिक पद्धति माटें जनरल फास्टनिगेन परा न पाड़े पर ने ऐसे घार्योक करवाना होई एमा बिडूर्त पाड़ें सार बोल्ट तबोल्ट उपर पाड़े चे आमा ब्रिटीश पद्धतीमा अने मैट्रिक पद्धतीमा ब्रिटीश पद्धतीमा जहरे पन तमारे आटा पाडवाना होई त्यारे एनो टूल आगणना बागेती जे वी आकार छे ए 55 अंस डिगरीमा ग्रांडिंग करेलू होँ जोईए मैट्रिक पद्धतीना थ्रेड पाडवाना होई त्यारे त्यारे आगणनो वी आकार साइटाउंस डिगरी ए ग्रांडिंग करेलो होईचे आ अलगलग प्रकार ना टूल ने उप्योग करी 55 दिगरी ना टूल ने ग्रांडीं करेलू होई तो तमें ब्रिटीश पद्धती मा कोईपण पीच ना के कोईपण ती पीआई ना आटा V आकार ना पाड़ी शकोचुँँँँँँँँद जिरित ए मेट्रीक पद्धती नि साइज मुझबना आटा पाड़ी शकाई जिती करें ने V टूल ना उप्योगती V थ्रेड कटिंग करी शकाई जिरित स्क्वेर थ्रेड अवे स्क्वेर थ्रेड जिये छे ए V आकार माती बतावेलो अथवा तो एना पछी नो जे हेवी लोड वाड़ू औने भारे काम करवा माते आवा चोरस प्रकार ना आटा पाड़वा माते वपराई जे ए देखावे जोईए तो पार्टिंग आकार मुझे टूल छे एज प्रकार ना टूल नो उप्योगते मा करवा मा आए जोब नी दागिना नी अथवातो शाप्ट नी साइज मुझब एमा पीच अथवातो टिपी आई मुझब टूल ने चोक्कस माप साइज मा ग्रांडिंग करी तयार करवा मा आए जे टूल ना आगणना भागे चोरस एक सर्खो भाग आपे लो है यनी त्रणे त्रण बाजुए पार्टिंग टूल आकारेज देखाती हुए जेथी करी ने दागिना नी अंदर तमें जारे स्क्वेर ठ्रेड पाड़ो तो यनो मेल भाग अने फिमेल भाग आकुरूती मा बतावे मुझब एकज सर्खा देखा से आवा स्क्वेर ठ्रेड क्या वपडा से तो के हेवी लोड़ वाड़ू जाले काम करवानू होई त्यारे आवा ठ्रेड नो उप्योग आ थ्रेड जन्रली जोईए तो स्कुरू जेक मा अथवा तो कोई पन लीप्ट करवा माटे उचकवा माटेनु जेकोई साधन बनावेलु होई हेवी लोड वाडु एने उचकवा माटे अवा प्रकार ना अवा आकार ना आटा पाड़ेला होई अवा प्रकार माटे जेकोई टूल ना उप्योग करवा मावे जे एने स्क्वेर थ्रेड टूल कहवा मावे जे एक में थ्रेड मशीनों नी अंदर जेकोई स्लाइड आपेली होई ये स्लाइड ने चलावा माटे गती माँ चलावा माटे एक स्कुरू आपेल होई जेग के ले स्क्रूँ छे औने लीड स्क्रूँ कैवा माँ आज आ लीड स्क्रूँ ने आटा पाड़ती वक्ते एनी अंदर बे वस्तुनु खास ज्यान राखवान वे एक तो फिनीशिंग पण आवो जोईए औने हेवी लोड पण लेवावो जोईए तो अभा समय लेथ मसीन उपर आट पाड़वाना होई तो एक में थ्रेड टूल नो उप्योग करवा माँ आज चनरली स्लाइड थता अने फिनीशिंग की मूमेंट योग्य माप साइज मा जारे पन मोशनल मेडवानी होई त्यारे एक में प्रकार ना आटा पाड़ेला स्कुरू नो उप्योग करवा माँ एक में थ्रेड पाड़वा माटे एनो क्वाणिय एंगल छे ओगंती संस डिगरी टूल ने ओगंती संस डिगरी माँ गशी ग्रैंडिंग करी योग्य पोजीशन मा लगावी त्यार पछी पीच अथवा तो टिपियाई मुजब ना थ्रेड पाड़वा माँ आवे चे ते एवा पाड़ेला आटा ने एवा पाड़ेला जी आटा छे ए आटा ने एक में थ्रेड तरीके ओड़वा माँ एक में थ्रेड एक साथे बे काम करे चे कि लोड पन सहन करे चे अन्ने साथे साथे एक्यूरेसिती ट्रावेल पन करे चे आवा समये दरेक मसीनों नियंदर आटा पाड़ेला होई छे, आवा आटा लेथ मशीन उपर पाड़ती वक्ते एक में थ्रेड टूलनों उप्योग थाई छे, बटरेश थ्रेड पन एक में थी थोड़ो अलग रह छे, एनि एक सपाटी स्क्वेर एक बाजूनों भाग चे एक स्क्वेर थ्रेड जी ओ लागे छ अनि एक बाजूनी सपाटी एक में थ्रेड जो लागे छे, आब बटरेश थ्रेड नों उप्योग स्क्वेर थ्रेड करता थोड़ी अलग रिते उप्योगी छे, कि स्क्वेर थ्रेड नों उप्योग उपर नी बाजूए दबान करूँ होई, अथवा तो नीचे नी प्रप्रेस सेड जन्रली 14 दिगरी इन टूल न उप्योग करवा मा आवे जा अपेला पोजीशन मुझब तूल ने सेट करी तूल पछी लेथ मसिनु पर आठा पढ़वा मा आवे जा आमा उप्योग मा लेती वक्ते एकज दिशा तरफ लोड वधारे पड़तो होई इभा कार्योजिया करवाना होई त्यां बट्रेस्ट्रेड न उप्योग ठाई चे नकल्थ्रेड कोने के वाई तो के टूल्नी योग्य पोजीशन जोया वगर अथ्वा तो ग्रांडिंग करेली पोजीशन प्रमाणे रुनिंग थ्रेड जे पाढवामा होई यह नकल्थ्रेड के वामावे चे नकल ने कोई न होय अकल. ए प्रमाने आ टूल तेयार करवामा आवे चे, कि चोकस एने ग्रांडिंग करवामा आवे, टूल नि पोजीशन मुझे बैने ग्रांडिंग करवामा आ पन एन एंगल्स न कीना होय. अगर जोही गए तेम बिटीज पद्धती मा आटा पाडवामाट पंचाउन आउंस दीगिरी ना टूल नि जरुरिया थपडेomat मैट्रिक पद्दती मा थरेड पाडवाना हो yeux थ्यारे साइट आनुच न कॉज कंटो भाग ची थदие करी तुल ने नकल थ्रेड तरीके उड़ोखवामा आवे छे अवे कामने अनुरुप दागिनानी लंबाई मा आकारो बदलवाना होई तारो के लेथ मसीन उपर काम करी एमा जुदा जुदा ओपरेशनो था एमा पेरेलल टर्निंग थाई स्टेप टर्निंग थाई गुरुवीं थाई, रिसेसिंग थाई पन घणी वकते जोईये है तो के दागिनानो छेडो गोडा आकार मा बनावामा आवे छे अथ्वा तो कोई पन एक फोर्म नकी करेलो है एक डिजाइन पेटन नकी करेलो है ए प्रमाने बनावामा आवे छे तो एवाजी आकारो करवा हो एमाना मुख्यतवे ahead chi गोडाई वाड़ो जे अंधर नो भाग जेंक और uaisो है भाहर नो भागा आवे एकस्टी्रीर गोडाई वाडॉ येंक कान फैकस काम आवे चनरली बोलवामा इसे ओवी आपनी बासा करवाना हुए कौन केव औने कौन वेक्स आकारना दागीना नी गोड़ाई करवानी हुए त्यारे ए दागीना मा टूल नो अलग लग रिते उप्योग करवामा हुए तो कौन वेक्स रचना जारे करवानी हुए त्यारे कौन केव टूल ने वापरवामा हुए अने कौन केव राचना करवाना होया, त्यारे कौन्वेक्स प्रकारणा टूलने उप्योग करवा हमा आवे nest जहीं गोडाई जोईए, एक गोडाई करवा माटे, Jokkas radius gauge न उप्योग करी आगडनी cutting age न तय्यार करवा हमाँ है radius gauge, male औने female आकारणा कौनकेव औने कौन्वेक्स आकार मा उपलब्द छे जिती करीन एना उपयोग थी टूल नी आगण नी रेडियस ने तयार करवा माँ गणी वक्ते वधारे प्रोडक्षन थी काम करवान होई अथवा चोक्कसाई मा काम करवान होई तो टूल ने ग्रांडिंग करवा माटे ग् गणी वक्ते कौनकेव टूल आकुरुती मा बतावे मुझे अगनुए पन कौन्वेक्स टूल उपर वाइब्रेशन वधारे आववाना के एना कारणे बेव बाजुए थी अर्धी सपाटी मानी रचना करे लिए यहले अर्दो उपयोग थाए एक बाजुन नो अर्ध आकार तरीके तयार करी अने बन्यव बाजुती गोडाई करवा हमा आवे चे तरके आम कौन्वेक्स बनावु है तो कौनकेव प्रकार ना टूल ने एक बाजुती अर्ध गोडाकार आम ग्रांडिंग करे लुए बीजी बाजुती आम अर्ध गोडाकार ग्रांडिंग करे आप बन्नियों ने वारा फर्दी एक बाजु या लगावे पछी आ लगावे ये बे टूल लगावी अने आखो कॉन्वेक्स तयार करी शकाई तो आ बे प्रकार नाजे टूल छे एना थी कॉन्केव अने कॉन्वेक्स आकार लावी शकाई जे काम दर्मियान मशीन नी अंदर फक्त बहार नाज काम करवाना होय उन थी गणी वक्ते दागिना नी अंदर धरी नी अंदर होल पाड़ी काणा पाड़ी ये नी अंदर जुदा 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 ओपरेशनों करवा हमाँ जे विरिते बहार नी दिशामा जुदा जुदा ओप करवा माठे बोरिंग पन करूँ पड़े तो इवह बोरिंग अथ स्टेप बोरिंग अथो गुरुविंग अथो इंटरनल रिजेश好 करवा माठे वपर से टूल्स है यह इने इंटरनल online करवा माठे वापरवा मा आवेचे अ मनुमुक्यात तयार करीला होलनी size मोटी करवा अथवा तो फिनिशिंग मेडवा अथवा तो चोक्कस माफ साइज माफ तयार करवा माँटे बोरींग टूल नो उप्योग करवा मा आवेची गणी वक्ते जोई ये तो मोटर इलेक्ट्रिक मोटर चे एनी वाइंडिंग करेली जिये आखी बोडी चे बोडी ना बे चेडा पर बे कवर लगावेला चे आ बे कवरोनी अंदर नाना गोड गुरू करेला होए खांचा येने काउंटर बोर तरीके उड़क हमा आवे ड्रिलिंग टूल जुदा जुदा आकार मा ग्रांडिंग करी अने अंदर ना भागे कोई पन ओपरेशन करूए तो थाई शक्याए दे लेथ मसीनी उपर टेल स्टोक मा आभा ड्रिल बीट ने लगावी अने चोबनी धरीमा सेंटर मा ड्रिलिंग करवा माजी आ ड्रिल तरीके पन ओडखी शकाए जे दागी ना नी अंदर लगावा पाछी एनी धरीमा थ्रू आउट होल करवो हुए अत्वा तो जरुरियात मुझबनी उंडाय मा जारे पन होल करवो हुए अत्वा तो जे साइज मा नाना मोटा होल करवा हुए तो ए होल करवा दरिम्यान वप पराता cutting tools ने drilling tool तरीके वापर वो कैवामा आवे चे अथवा तो drill bit पन कहिये चे आमा ब्ये प्रकार ना टूल आवे एक नाना टूल छे ए अनिक मुट्टा टूल चे जनरली tail stock नी अंदर याने लगावामा आवे चे जेथी करीने एनी शेंक नो छेडो टेपर शेंक तरीके बनावेलो है अथो टेपर आकार नो बनावेलो है जेथी करीने टेपर शेंक ट्विस्ट ड्रिल बीट के वामा है आ ड्रिल बीट ना उप्योग थी लेथ मसीन उपर तरीनी अंदर दागिनाना सेंटर मा कोई पन प्रक जोकश माप साइज तेमज साराँ सारुonie फइनीशिंग मेढवू होई त्यारे आ प्रकार ना रिमिंग टूल नो उप्योग करवा मा आएजे। रिमर नी अंदर बे करता वधारे एडले के मल्टीपल पॉइंट कटिंग टूल्स कई शकाएज। जर्णरली लेथ मसीन उपर सिंगल पॉइंट कटिंग टूल्स वपराएजे। ड्रिलिंग करवा माँटे मल्टी पॉइंट कटिंग टूल्स वपराएजे। पन ड्रिलिंग करेला दागिनाने चोक्कस माप साइज मा अथ्वातो पूर्ण फिनिशिंग वाडो बनावा माँटे रिमर नो उप्योग करवा माँएज। यहां बिये करता पन वधारे कटिंग आपीलिवाजे। आ बिये करता वधारे कटिंग धारो एक साथे दागिनाना शंपर्क मावी थोड़ा-थोड़ा स्वरूपे एनू मतियलने रिमूग करेजे। जेती करीने एना पर लोड वधारे आउतो न थी और शरर ताती कपातु होई नानी चीप्स न आकारे कटिंग थतु होई जेती करीने रिमिंग धर्मियान दागिनानी अंदर सौथी हाई फिनिशिंग मेडवी शकाई छे और दागिनानी चोककस माप साइज पन मेडवा एक माप प्रमाणे कौनकेव अने कौनवेक्स करवू होई अथवा तो चोककस बनावे ले फोर्म मुझब आकरूते माँ बतावे प्रमाणे धरोके आएक उपड बोल आकार्णों भाग देखाड़े जा दागिनानी एवी शपाटी बनावी होई तो एनी अंदर कौनकेव अने कौनवेक्स एम बन्ने सपाटियों नू एक साथे ग्रांडिंग करी अनी टूलनी पोजीशन तयार करवा माई ए पोजीशन मुझब दागिनो लेथ स्पिंडल मा लगावी योग्य स्पीडे चलावी टूल पोस्ट ने बतावे प्रमाणे टूल पोस्ट करी एमा टूल पोस्ट ने योग्य रिते फीट करी बन्ने उन्ने एक्सन मा लावी आकरूती मा बतावे मुझब नो ओप्रेशन करी शकाई चे अवा कोई पन प्रकार ना फोजीशन होए तो ए आकारे टूलने ग्रांडिंग करी अने जुदा जुदा आकार मा तम्ये फोजीशन पोजीश आउन टर्निंग तमारा काम ना नुडूप जुदी-जुदी रिते तयार करवा मा आवेज़ अने काम मुझब गणी वक्ते आमा आकूरूती मा बतावे प्रमाने कापड़े बोल आकार नी आकूरूती बतावेज़ गणी वकते उपरना बागे थी अनिदार अथ्वा तो आम शेप मा बनावी होई तो पन ये प्रमाने टुल नी पोजिशन ग्राइंडिंग करी औने तयार करवामा आवेचे तो आप्रकार ना टुल ना उप्योग थी गोड आकार तयार करी शकाईचे अथ्वा तो तमारा चोकस नकी करेला प्रोफायल मुझबनों जे कोई ओप्रेशन करिये येने फोर्म टुल तरीके उडखवामा आवेचे नरलिंग टुल तो के कोई पन मशीनों मा हैंडल चे लीवर चे अथ्वातो ताकात थी जे कोई वस्तुने पकडवानु चे आवा पकडवा माटे जे कोई भाग चे ए भाग ने हाथमा छटकी न जाए एटला माटे एन उपर नरल करवा माँ आवेचे एने नरलिंग करवा माँ आवेचे नरलिंग करवा माँ आवेचे आकरूती माँ बतावे प्रमाणे हाड करेली टूल स्टिल नी एक चकरड़ी आवेचे एना उपर जुद्धा जुद्धा आकारे दाता करे यहले हाथ ने मजबूताई थी पकड़ी शकाई अथवा तो थोड़ी ताकात वधारे करी अने फेरवानू होई तियां हाथ माथी चटकी ना जाई एवो दागीनाने पकड़वाना होई एवी जग्या पर नरलिंग करवा माँ होई चनरली आपड़ा उप्योग दर्म्यान मा मायक्रोमीटर ना रेचेट ना भाग मा अथवा तो थिम्बल ना भाग उपर नरलिंग करेलू होई चे जे तमारा हाथ ने पकड़ी शकाई आवा ओपरेशन करवा माटे नरलिंग टूल उप्योगी चे तूल जोमेटरी तो के सिंगल पोइंट कटिंग टूल मा आवता आकुरूती मां बताव्या मुझब जुधा जुधा एंगलो जे आपेला छे एंगलो मा एक्तो एनी फेश आवे आगणना भागे कापेलो पोइंट आवे त्यार पछी एने फ्लैंक आवे कटिंग एंगल आवे कापा माटे जे वप्रा जे भागेती टूल कापे छे एने isa a यह दा जे शोरीटी दागिना अने कापा माटे जुधा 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 आकार बताव्या छे वच्चे जे आपेलो टूल छे एनने पोजेटिव रेक एंगल के हमाँ आवेजे छेल्ले जे बतावेलो जे छे एनने नेगेटिव रेक एंगल के हमाँ आवेजे अने प्रथम जे बतावेलो छे एनने जीरो रेक एंगल आ त्रणेव पोजीशन मुझे अलग लग रिते उप्योग मा लई शकाएचे जारे लोड वाड़ू काम करवानु होए त्यारे नेगेटिव रेक एंगल राखवामा आवेचे अने फिनिशिंग हाई फिनिशिंग मेडवानु होए और अच्छू मट्रियल दूर करवानु होए त्यारे पोजीटिव रेक एंगल राखवामा आवेचे त्यारे टूल नी अंदर साइड क्लियर्स एंगल आपेलो होएचे क्लियर्स एंगल ना उप्योग थी चोब मा ज्यारे कापता होए त्यारे कटिंग एक संदर्म्यान कटिंग पोइंट तेमाज कटिंग एजर्स तती होवी जोई ये इटला माटे क्लियर्स एंगलो आपेला होए उपर ना भागे आपेला जे एंगलो छे एने रेक एंगल केवा मावेजे जारे टूल नी बे बाजु आपेला एंगलो छे एने क्लियरंस एंगल केवा मावेजे तेमा फेस साथे आपेलो भाग छे एने फ्रंट क्लियरंस एंगल केवाई पाचण ना भागे आपेलो छे, बाजुना भागे आपेलो होए तो येने side clearance angle केवाई अने आगण ना तरब ती, पाचण ना तरब धर्दो जे angle आपेलो छे येने back clearance angle अथो तो back rack angle आपेलो छे टूल मा आकुरुती मा बतावयम जब नीचे बतावयलू जे टूल छे एमा बेक क्लियरंस एंगल पन दर्स आवयलू छे लेत मसीन उपर काम करती वोकते ओपरेशन अनुरूप अलग-अलग प्रकार ना कटिंग टूल्स नो उप्योग करवा मा आए जे आ प्रकार ना कटिंग टूल्स ना उप्योग थी जुदा-जुदा प्रकार ना दागी नावने तयार करी शकाई जे जनरली त्राण प्रकार ना कटिंग टूल्स बजार मा उप्योपत होई जे कामने अनुरुप अलगलग प्रकार्ना कटिंग टूल्स ने उपयोग मलई दागीना उपर जुदा जुदा आकारो बनावी शकाये आ लेथ मसीन उपर वपराता कटिंग टूल्स केवा मा आजे आ दरेक टूल ना उप्योग थी कोई पन प्रकार ना दागिनानू निर्मान करी शकाईचे आपने जोई गया कि लेथ मसीन उपर वपराता अलगलग प्रकार ना दरेक कटिंग टूल्स ना उप्योग थी केवा केवा कारियो करी शकाई छे अने ए कारियो करवा माटे केवा केवा प्रकार ना कटिंग टूल्स नो उप्योग थाई शके जे आना उपर थी तमे जुद्या जुद्या प्रकार्ना टूल वापरी अने लेथ मसीन उपर थता दर्यक प्रकार्ना उपरेशनों करवानी तमारामा समझन पड़ से आ प्रोग्राम दर्म्यान तम्मे जे शिख्या एमा लेथ मसीन उपर कारिय करवा माटे वपरादा कटिंग टूल्स केवी रिते वापरवा केवी रिते ग्रांडिंग करवा और केवा ओपरेशन नो थाई शके ये विशे शिख्या नमस्का